जम्मू के बहुजन_समाज में एक ऐसी दलित जाति है जो अपने ही दलित जाति के लोगों का शुद्धिकरण करती है। जी हाँ जम्मू के बहुजन_समाज में एक ऐसी दलित जाति है। जो आज भी अपने ही दलित जाति के लोगों का शुद्धिकरण करती है। आप भी सोच रहे होंगे कि एक दलित दूसरे दलित का शुद्धिकरण आखिर कैसे करता होगा। आखिर इसकी विधि क्या होगी और जिस दलित का शुद्धिकरण किया जाएगा उसके बाद फिर क्या वो दलित ही रहेगा या फिर स्वर्ण जाति का हो जाता होगा। मैं जानती हूँ कि यही सवाल आपके दिमाग में भी चल रहा होगा। क्योंकि ये कहानी सुनने के बाद मेरे दिमाग में भी यही सवाल था। तो कुछ टाइम रुकिए आपको सब समझाती हूँ कि ये सब कैसे होता है। उससे पहले ये सुन लें कि इस जाति के कुछ लोग खुद को राजपूत जाति के होने का दावा भी करते हैं। लेकिन ना तो उनके साथ कोई राजपूत जाति रिश्तेदारी रखती है। और ना इतिहास में कोई ऐसा प्रमाण मिला है जो ये साबित करे कि ये जम्मू कश्मीर के राजपूत थे या हैं। ये लोग अपने समाज के साथ साथ अपने बच्चों को भी गुमराह करते हैं, ये कहकर कि वो राजपूत हैं। खैर स्कूल कॉलेज में दाखिला लेते ही बच्चों का ये बहम टूट जाता है, और वो घर आकर उनसे पूछते हैं कि उनके साथ झूठ क्यों बोला गया। फिर एक नई कहानी सुनाई जाती है, जिसमें चार भाई होते हैं। भाइयों वाली इस कहानी में ये कहते हैं कि चार राजपूत भाई थे जिसमें से तीन भाइयों ने चालाकी से अपने ही एक भाई से एक मरी हुई गाय फेंकवा दी थी, जिसके बाद उसी के भाइयों ने उसे दलित करार कर दिया था। ये एक कहानी है ऐसी कई कहानियाँ और भी हैं। लेकिन इन्हीं में से अपने आप को कुछ बुद्धिमान कहने वाले लोग आजकल एक नई कहानी लोगों को सुना रहे हैं, कि उनको मुसलमानों ने दलित बनाया था। क्योंकि कि उन्होंने इस्लाम कबूल नहीं किया और उन्होंने मुस्लिम राजाओं से टक्कर ली थी, जिसके चलते उनकी ज़मीन जायदाद मुगलों ने उनसे छीन ली थी। लेकिन अब सवाल ये भी है कि देश के कई राजपूत लोग जिन्होंने मुगल साम्राज्य से टक्कर ली थी, वो तो आज भी राजपूत ही हैं। लेकिन सिर्फ इन्हीं को दलित क्यों बनाया गया था? अगर आप इस विषय पर थोड़ा सा सर्च करें या दिमाग पर जोर डालें तो सब साफ हो जाता है कि जाति का निर्माण किसने किया था और कब किया था। इस इंटरनेट के युग में लोगों को गुमराह करने वाले लोग ना तो किसी किताब को पढ़ते हैं और ना ही कोई जानकारी खुद रखते हैं। खैर ये अलग विषय है। इस पे अलग से चर्चा करेंगे लेकिन आज बात करते हैं शुद्धिकरण की क्या ये लूट का धंधा है?
या वाकई शुद्धिकरण के बाद उस आदमी की जिसका ये लोग शुद्धिकरण करते हैं जाति बदल जाती है। अगर बदल जाती है तो उसकी शुद्धिकरण से पहले क्या जाति थी और शुद्धिकरण के बाद क्या जाति हो जाती है, ये जानकर आप अपनी उंगलियाँ दंतों तले दबा लेंगे। अगर यकीन नहीं आ रहा तो आपको हम बताते हैं कि आखिर ये खेल कैसे खेला जाता है। तो सुनिए, इस खेल को पिछले 40 साल से खेला जा रहा है और शुद्धिकरण के नाम पे लोगों से लाखों रुपया लूटा जा चुका है। इस खेल में सरकारी नौकरी से रिटायर हो चुके लोगों ने कुछ संस्थाएँ बनाई, जिनकी आड़ में ये लोग इस जाति के खेल को आज भी बदस्तूर जारी रखे हुए हैं। इनके साथ आजकल कुछ कैरेक्टरलेस लोग भी काम कर रहे हैं, जिनके ऊपर शर्मनाक मामलों में केस दर्ज हैं, जिसके चलते उनके ही गाँव के लोग उनसे मिलना जुलना तो दूर रिश्तेदारी रखना भी पसंद नहीं करते। वो लोग भी पिछले कुछ समय से शुद्धिकरण करवा रहे थे। ये लोग उस परिवार को अपना निशाना बनाते हैं जो व्यक्ति इनकी ही जाति का तो होता है, लेकिन वो मरे हुए जानवरों को उठाने का काम करता है। इन लोगों का ग्रुप उन लोगों का शुद्धिकरण करने के नाम पर उनके घर में हवन करवाता है, गंगा जल का छिड़काव करवाता है, उस परिवार को गंगा जल से नहलाता है। ये सारा कार्य किसी स्वर्ण जाति का पंडित नहीं बल्कि इनकी ही जाति का कोई फेक पंडित करवाता है। जिसके बाद उस परिवार से ये दो तीन संस्थाएँ जो ये कर्मकांड करवाती हैं, वो ये लिखवा कर लेती हैं कि आज के बाद वो परिवार मरे हुए जानवर उठाने का काम नहीं करेगा, और उस परिवार ने अगर ऐसा कार्य किया तो उसको पचास हजार जुर्माना देना होगा और पंचायत में उसके परिवार के सभी सदस्यों को बिठाकर समाज के ये लोग उनके सर पे जूते मरेंगे। अब कमाल की बात तो ये है कि वो लोग इस प्रक्रिया से गुजरने के बाद भी स्वर्ण जाति के नहीं बनते बल्कि दलित ही रहते हैं, और जो लोग उनका शुद्धिकरण करवाते हैं वो खुद भी दलित ही होते हैं। जिन सूत्रों से हमें ये जानकारी मिली है, उनका दावा है कि जो लोग ये कर्मकांड करवाते हैं, उन लोगों ने खुद शेड्यूल कास्ट सर्टिफिकेट वो बनवा रखे हैं। अगर इनके पास कोई ऐसा मंत्र या तंत्र है जिससे ये दूसरों का शुद्धिकरण करते हैं तो ये खुद का शुद्धिकरण करके स्वर्ण जाति क्यों नहीं बन पाए? जानकारी देते हुए एक व्यक्ति ने जहाँ तक कह दिया कि ये सब पैसे ठगने का का ड्रामा है और कुछ भी नहीं। उसने बताया कि इस कर्मकांड का वो भी कभी हिस्सा रहे हैं, लेकिन कुछ ही समय के बाद उन्होंने ऐसे लोगों से दूरी बना ली थी जो संविधान की खुलेआम उल्लंघना कर रहे थे या हैं।